हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद हो कि सबके सब बढ़िया होंगे। वेल, आज मैं आपको एक ऐसी सीरीज़ एक्सप्लेन करने जा रही हूँ जो कि मुझे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है। वेल, एपिसोड की शुरुआत में हम दो आर्मीज़ को देखते हैं जो कि एक दूसरे के अगेंस्ट में खड़ी हुई होती है। एक थी ह्यूमन वर्ल्ड की और दूसरी थी डिमॉन। अब यहाँ पर सीन शिफ्ट होता है, हमें नरेटर वॉइस बताती है कि ये जंग काफ़ी पुराने सालों से चलती आ रही है, जहाँ पर इंसानों और डीमंस की हो रही लड़ाई में डीमंस एक बार जीत गए थे, वो भी इंसानों की कमजोरी की वजह से, क्योंकि इंसान हमेशा से एक दूसरे से गद्दारी करते आए हैं, इवन कि वो आपस में भी लड़ा करते थे, जिसका फायदा उठाकर डीमंस ने इंसानों के एम्परर को भी मार दिया। लेकिन फिर एक बार एक ऐसा बंदा आता है जो कि सबको एक साथ करके डीमंस को हराने के रास्ते पर निकल पड़ता है। क्या वो एक अच्छा लीडर बन पाएगा? और इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर कि जंग होने वाली है। दूसरी तरफ हम डीमंस की तरफ से एक जनरल को देखते हैं जो कि अपने लोगों को आगे बढ़ने के लिए कहता है, लेकिन जैसे ही वो थोड़ा आगे बढ़ते हैं हम वहाँ पर एक लड़के को देखते हैं जो कि एक एसोसिएशन था। वो अचानक से बाहर आकर उस जनरल को एक ही वार में ख़त्म कर देता। अब यहाँ पर ये देखकर बीच में भगदड़ मच जाता है, उस एसोसिएशन को पकड़ने का ऑर्डर भी लागू हो जाता है। लेकिन हम देखते हैं कि वो एसोसिएशन काफ़ी ज़्यादा अच्छा फाइटर होता है, जहाँ की उसे सबके सब मिलकर भी नहीं पकड़ पा रहे थे। सीधा उस एसोसिएशन की नज़र उनके डिप्टी कमांडर के ऊपर थी और उसके हाथ लगने पर वो एसोसिएशन उसे भी मार देता है। मानो कि ये काम उसके लिए एक बस छोटी सी चीज है। और अब जैसे कि वो दोनों की दोनों बंदे मर गए थे जो कि लीडर्स थे, ये देखकर डीमंस की सेना घबरा जाती है क्योंकि उन्हें अब लीड करने वाला कोई भी नहीं था, इसलिए अब वो सबके सब तेजी से जंग छोड़ के भागने लगते हैं। दूसरी तरफ हम उस एसोसिएशन का चेहरा देखते हैं कि वो और कोई नहीं बल्कि जी चुआन है, यानी कि हम सबका हीरो। दूसरी तरफ हम कुछ इंसानों की फौज के लीडर्स को देखते हैं जो कि प्लानिंग बना रहे होते हैं कि उन डीमंस को कैसे हराना है, क्योंकि वो लोग तादाद में बहुत कम थे डीमंस की सेना के सामने। लेकिन उसी वक्त उनकी नज़र डीमंस के ऊपर जाती है जो कि जंग छोड़ के भाग रहे होते हैं। ये देखकर जो इंसानी सेना की डिप्टी कमांडर होती है, यानी कि उसका नाम बाईहॉन होता है, दूसरी तरफ वो इसी चीज़ के बारे में बात करने के लिए अपने कमांडर के पास जाती है, जिस पर कि वो देखती है कि उस कमांडर के कपड़ों में उसका एक सेवक था। ये देखकर बाईहॉन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है कि वो ये बड़े मौके में कहाँ गायब हो गया, और उस बंदे से पूछने के बाद पता चलता है कि वो जंगल की तरफ गया है। जब बाईवान उस रास्ते में जाती है तो उसे पेड़ के ऊपर जी चुआन दिखता है जो कि आराम से बैठा होता है। ये देखकर बाईवान गुस्से से उसका नाम चिल्लाती है क्योंकि दूसरी तरफ तो इतना बड़ा युद्ध चला हुआ है और दूसरी तरफ उन्हीं का कमांडर यहाँ पर मौज कर रहा है। उसकी आवाज से जी चुआन सीधा पेड़ से नीचे गिर जाता है, कहता है कि क्या हुआ, क्या डीमंस ने हमारे ऊपर अटैक कर दिया। इसके बाद वो पैनिक होकर उधर से भागने के लिए कहता है, जिस पर कि बाईवान उससे कहती है कि तुम कैसे कमांडर हो, अभी कुछ हुआ तो नहीं है, बट मुझे तुम्हारा बस ऑर्डर देना है उन डीमंस का पीछा करने के लिए। जिस पर कि अब जी चुआन मजे से कहने लगता है कि क्या फ़र्क पड़ता है अगर हमारा काम इतना ज़्यादा आसान हो चुका है तो अगर वो जा रहे हैं तो उन्हें जाने दो। पर बात कुछ और ही थी क्योंकि जी चुआन वहाँ पर उन डीमंस के पास पहुँचने का एक शॉर्टकट रास्ता ढूंढ रहा था। यहाँ दूसरी तरफ बाई हुआन अकेले निकलकर अपनी सेना की एक टुकड़ी को इशारा करती है कि वो उनका जाकर पीछा करे। दूसरी तरफ जी चौहान तो उस कार्ड के बारे में सोच रहा था जिसका डीमंस इतने ज्यादा प्रोटेक्शन कर रहे थे जो कि उनके जनरल ने मरने से पहले उनसे कहा था। और इसी बात को सोचते हुए जी चौहान कह रहा होता है कि शायद अब तक तो लियू जाई उस गाड़ी तक पहुंच ही गया होगा। दूसरी तरफ वही डिप्टी कमांडर यानी कि बाई चौहान और उसका साथी मिलकर डीमंस के ऊपर अटैक करवा देते हैं, जिससे कि भाग रहे हुए डीमंस सबके सब मारे जाते हैं। लेकिन अभी भी कुछ डीमंस फरार थे जो कि उस गाड़ी को लेकर जा रहे थे, लेकिन उन्हें इस बात की फिक्र नहीं होती है क्योंकि लियू जाई पहले ही उसका पीछा कर रहा था। यहाँ लियू जाई जाते ही सबसे पहले उन डीमंस को मार देता है जो कि उस गाड़ी को खींच रहे थे। इसके बाद लियू जाई उस गार्ड को भी मार देता है जो कि बग्गी के अंदर चीज को बचाने के लिए अपनी पूरी कोशिश कर रहा था। अब जैसे ही लियू जाई उस गाड़ी के अंदर की चीज को देखने के लिए पर्दा हटाता है तो ये देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान होता है क्योंकि वहाँ पर एक प्रिंसेस थी जो कि वहाँ पर बैठकर रो रही होती है। दूसरी तरफ हम बाई हुआन और यूमिंग को देखते हैं जो कि रास्ते से जा रहे होते हैं। इस बात की तो इन्हें खुशी भी थी कि उन्होंने इस युद्ध में डीमंस को हरा दिया और ये उनकी काफी ज्यादा डीमंस भी अभी अरेस्ट हो चुके हैं। लेकिन बाई हुआन को ये समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उनके जनरल्स को किसने मारा और इसी बात का पता लगाने के लिए वो जी चौहान से मिलने के लिए चले जाती है। यहाँ हम जी चौहान को देखते हैं जिसका स्पेशल गार्ड उसकी बहुत ज्यादा तारीफ कर रहा होता है कि अगर आप नहीं होते आज हम इस जंग को नहीं जीत पाते। और जब वो ये बात कर ही रहे होते हैं तभी वहाँ पर लियोजी भी आ जाता है जो कि अपने साथ एक बोरी भी लेकर आया था। जैसी वो बोरी हटाता है तो उसमें वही प्रिंसेस थी जिसे देखकर जी जॉन उसके गार्ड की नजरें खुले की खुली रह जाती है। अब इसको देखने के बाद जी जॉन अपने गार्ड को वहां से बाहर जाने को कहता है, जिस पर कि वो गार्ड उसका मन तो नहीं था बट वो सोचता है कि जरूर बॉस अकेले अकेले मजे लेना चाहते हैं। उसी तरफ लियोजी जी जॉन को बताता है कि जानते हो जब मैं इसे लेकर आ रहा था तो कुछ डीमंस मेरे पैरों में गिरकर रोने लगे थे। लगता है कि ये जरूर वहाँ के सरदार की बेटी होगी जिसे बचाने के लिए वो अपनी जान देने के लिए भी तैयार थे। और अब इसके बाद वो दोनों के दोनों मजे लेने लगते हैं और कहते हैं कि हम इस लड़की का अब क्या करें, क्या हम इसे बेच दें या फिर कुछ और, शायद से इसे बेचने के बाद हमारे पास काफी ज्यादा रकम आ जाए। उनकी ऐसी बातों को वो लड़की भी सुन रही होती है। इसके बाद वो अपने पास से कुछ चीज को छुपाने लगती है। इसे देखकर वो दोनों उसकी नजदीक आते हैं, देखने लगते हैं। और दूसरी तरफ हम बाई वन को देखते हैं जो कि बाहर पहुंच चुकी थी, लेकिन जी जवान का गार्ड उसे अंदर आने से मना कर देता है। अब ये बात जानकर उसे बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। वो उसके गार्ड के ऊपर लात मारकर उसे साइड कर देती है। दूसरी तरफ जैसे ही वो अंदर पहुंचती है तो वहां पर उन दोनों लड़कों को उस लड़की के साथ देखकर बाई को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आती है और वो कहती है कि तुम यहाँ पर मज़े कर रहे हो। दूसरी तरफ़ वो अंदर आकर अब उन दोनों के ऊपर अटैक करने लगती है, जिस पर कि लियूजई तो वहाँ से निकल लेता है। इसलिए अब बाई वान जी चुआन के पीछे पड़ जाती है और इस काम पर वो लड़की भी उसकी मदद करती है, जिससे कि वो अपने पैर बीच में लाकर जी चुआन को नीचे गिरा देती है और बाई वान का काम आसान कर देती है। इससे पहले कि बाई वान जी चुआन का फ्यूचर खराब करती, तभी वो लड़की अपना मुँह खोलती है और कहती है कि मैं गॉड्स के शाही परिवार से बिलोंग करती हूँ और मैं वहाँ की राजकुमारी भी हूँ, तो जाओ मुझे अब प्रिंसेस जैसा ट्रीटमेंट दो। इसके बाद बाई हुआन और जी चुआन बाहर आते हैं, जहाँ पर कि जी चुआन बहुत ज़्यादा परेशान होता है क्योंकि इस लड़की ने मॉर्निंग में काफ़ी महँगी ड्रिंक की मांग करी थी। ये बात सुनकर जी चुआन कहता है कि तो मैं इतने सालों से घड़े का पानी पीते आ रहा हूँ और उसे चाहिए बिसलेरी। यहाँ दूसरी तरफ़ बाई हुआन उससे पूछती है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वो लड़की डीमंस के साथ कर क्या रही थी, और दूसरी तरफ़ वो उससे ये भी सवाल पूछती है कि आखिर डीमंस के जनरल और डिप्टी कमांडर को किसने मारा, जिस पर कि जी जवान बताता है कि ये काम और किसी का नहीं बल्कि उसी का ही था। जैसा कि उन लोगों ने युद्ध जीत चुका था, इसलिए अब वो अपने शहर की तरफ़ बढ़ने लगते हैं। उन्हें देखकर शहर के लोग भी काफ़ी ज़्यादा खुश थे। इसके बाद जी जवान अपने ऑफिसर से मिलने के लिए जाता है, जहाँ जाके उसे पता चलता है कि उसका प्रमोशन हो चुका है और अब वो अपनी आर्मी को ईस्टर्न से छोड़कर सेंट्रल में आ सकता है और उसका प्रमोशन और किसी ने नहीं बल्कि यांगमिन हुआ ने कराया है उसकी परफॉर्मेंस को देखकर, जिस पर कि जी जॉन खुश होने के बावजूद सोचने लगता है कि आखिर उसने ऐसा क्यों करा, क्योंकि यानमिंग हुआ की वजह से पहले ही जी जॉन की फैमिली को काफ़ी कुछ सहना पड़ा था और ये बंदा आजकल प्रेसिडेंट की कुर्सी हड़पने के चक्कर में है और कहीं इस बार भी कोई इसकी चाल तो नहीं है। अब दूसरी तरफ़ हम साथियों को देखते हैं जो कि आप जी जॉन के प्रमोशन की खुशी में पार्टी कर रहे होते हैं, लेकिन पार्टी तो सिर्फ जी जॉन ही कर रहा होता है क्योंकि उसने इतना सारा महँगा खाना मंगाया होता है और उल्टा वो अकेले ही अकेले खा रहा होता है। दूसरी तरफ उन तीनों के पास में से किसी के भी पास पैसे नहीं थे। अब जिस पर वो रोने लगते हैं, जिस पर कि जी जॉन उससे कहता है कि तुम खा क्यों नहीं रहे हो, तुम रो क्यों रहे हो। अब जिस पर कि उसके दोस्त बताते हैं कि उसके अलग होने के दुख में वो रो रहे हैं, तो जिस पर जी जॉन उन्हें एक आइडिया देता है और कहता है कि क्यों ना तुम भी मेरे साथ प्रमोशन हो जाओ और सेंट्रल एरिया में शिफ्ट हो जाओ, मैं तुम्हारी भी बात करूंगा ऑफिसर से। और इसके बाद जैसे ही वो ड्रिंक पीता है और सामने देखता है तो वो पाता है कि उसके दोस्त खिड़की के रास्ते से उस जगह से भाग चुके थे। अब जैसे कि उनके पास पैसे नहीं थे इसलिए अब वो बिल भी जी जॉन के नाम पे लिखा देते हैं। ये बात सुनकर जी जॉन को काफी ज्यादा गुस्सा आती है और अब जैसे ही वो भी वहां से भागने की कोशिश करता है तो उस होटल का मालिक उसे रोक देता है। अब सीन शिफ्ट होता है जहाँ पर कि हम प्रेसिडेंट को देखते हैं जो कि काफी ज्यादा बूढ़े हो चुके थे। उनके सामने एक बंदा खड़ा था जिसका नाम स्टैवलिन था। वो उससे पूछता है कि आपको नहीं लगता जी जॉन का अचानक से ट्रांसफर होना कहीं उसके खिलाफ कोई साजिश तो नहीं है। अब जिस पर प्रेसिडेंट कहते हैं कि अब मैं सारी चीज़ों की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर सौंपता हूँ क्योंकि वो भी मेरी फैमिली का मेंबर है। जिस पर कि स्टैवलिन प्रॉमिस करता है।
उन्हें
अब इसके बाद जैसा कि जी जुआन का ट्रांसफ़र हो चुका था और उसके साथियों का, तो इसके बाद वो सबके सब सेंट्रल की तरफ बढ़ने लगते हैं अपने साथ उसी प्रिंसेस को लेकर। उस सिटी में पहुंचने के बाद जाई काफ़ी ज़्यादा हैरान होता है क्योंकि उसने पहली बार ऐसी कोई बड़ी सिटी देखी थी और उसकी ऐसी हरकतों को देखकर सबके सब उसके ऊपर हंसने लगते हैं।
लियो
जैसे वो थोड़ा आगे बढ़ते तो उनकी नज़र फ्लावर शॉप में खड़ी एक लड़की के ऊपर जाती है जिसका नाम आनिंग और वो दिखने में काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत थी।
था।
उसके ऊपर नजर लगाए एक लड़का खड़ा हुआ था और वो उसी को ही देखते जा रहा था। इसके बाद वो आनिंग के पास आता है और उसे फ्लावर्स देने की कोशिश करता है, जिस पर कि आनिंग मना कर देती है और जाने लगती है, जिस पर कि वो लड़का उसके बार पर रास्ता रोकने लगता है और उसे परेशान करने लगता है। ये देखकर लियो जाई और जीजवान मिलकर उस लड़के को बहुत पीटते हैं। जब आनिंग की नज़र जीशान के ऊपर जाती है और जब वो दोनों के दोनों एक दूसरे को देखते हैं, देखते ही रह जाते हैं। दूसरी तरफ हमें ये भी पता चलता है कि आनिंग जी जॉन की फैमिली से बिलोंग करती है, लेकिन वो दोनों भाई बहन नहीं है क्योंकि जी जॉन तो उनकी फैमिली में अडॉप्टेड था। इसी वजह से आनिंग ये उस फैमिली की इकलौती बेटी थी, जिस पर कि जी जॉन उसे बैठकर ग्रीट करता है, लेकिन आनिंग उसे उठा देती है और कहती है कि मैंने कभी भी तुम्हें बाहर वाले की नज़र से नहीं देखा। उन दोनों को ऐसा करता देख अब चीचवान के दोस्त अपनी मुंडी घुमा लेते हैं। दूसरी तरफ आनिंग उससे कहती है कि तुम आर्मी हाउस में क्यों रह रहे हो, इस बार तुम मेरे साथ चीचवान हाउस में क्यों नहीं रुकते हो? जिस पर जीजवान के दोस्त तो तैयार थे बट जीजवान नहीं। उनकी शक्लों को देखकर जीजवान को भी एंड में एग्री होना ही पड़ता है। वहाँ पहुँचने के बाद जीजवान को कुछ पुरानी यादें याद आती है जहाँ पर कि वो और आनिंग साथ में खेला करते थे और मज़े किया करते थे। हमें यहाँ पे पता चलता है कि आनिंग बचपन से ही जीजवान को पसंद करती थी। दूसरी तरफ वो दोनों बहुत ज़्यादा मज़े करते हैं और काफ़ी ज़्यादा बातें भी। तभी अचानक से हम देखते हैं कि आनिंग गिरने लगती है कि जिस पर जीजवान उसे बचा लेता है। अब ये देखकर ही वो दोनों के दोनों शर्मा जाते हैं, जिस पर कि चीजवान बहाना करके वहाँ से चले जाता है। दूसरी तरफ हम चीजवान को हॉल में देखते हैं जहाँ पर कि कमांडर्स की मीटिंग होने वाली थी। वहाँ पर काफ़ी बड़े बड़े जनरल और कमांडर बैठे हुए थे। चीजवान शी को वहाँ देखकर वो लोग काफ़ी ज़्यादा हैरान होते हैं और आपस में झगड़ने लगते हैं कि आखिर चीजवान शी तो इतना ज़्यादा छोटा है, उसको मीटिंग में किस लिए बुलाया। लेकिन जीजवान शी तो बड़ी आसानी से उस मैटर को संभाल लेता है। तभी वहाँ पर एंट्री होती है यानमिंग हुआ की और उसके आने पर सबके सब खड़े हो जाते हैं। दूसरी तरफ अब यहाँ पर वो लोग इस बात पर डिस्कशन करने लगते हैं कि आखिर वो उस प्रिंसेस का क्या करेंगे, क्योंकि जैसे ही वो प्रिंसेस हमारी गिरफ्त में आई है उसके बाद से ही डीमन क्लैंस के लोग ईस्टर्न साइड के ऊपर अटैक करने लगे हैं। लेकिन यहाँ पर यनमिंग हुआ इतने ही आसानी से उस प्रिंसेस को नहीं जाने देना चाहता था, इसलिए अब वो ईस्टर्न साइड में और आर्मी को भेजने के लिए कहता है और चीचवान को ऑर्डर देता है कि वो तो आनिंग के घर में रुक रहा है, इसलिए वो प्रिंसेस को भी अपने साथ उसी जगह में रखे। तो ये बात सुनकर चीचवान मना करने वाला था, इससे पहले कि वहाँ पर एक और बंदा आ जाता है जो कि काफी ज्यादा गुस्से में होता है और वो जी जॉन को देखकर काफी ज्यादा गाली देने लगता है। यहाँ पर सीन पास्ट में शिफ्ट होता है जहाँ पर कि येनमिंग हुआ ने उसे ऑर्डर दिया था कि वो जी चुआन का काम तमाम कर दे, क्योंकि उस बंदे ने यानमिंग से कहा था कि वो जी चुआन से बहुत ज़्यादा नफरत करता है, इसलिए अब यानमिंग ने उसका ट्रांसफ़र यहाँ करा दिया, जिससे के लिए अब उस बंदे का काम और भी ज़्यादा आसान हो जाएगा।
यहाँ
यहाँ उन दोनों को आपस में फाइट करता देख यानमिंग उन दोनों को वहाँ से बाहर जाने के लिए कहता है, जिस पर कि अब वो दोनों एक रूम में आते हैं और यहाँ हमें पता चलता है कि वो दोनों दुश्मन नहीं बल्कि एक बहुत अच्छे दोस्त है, यानी कि उन दोनों की दुश्मनी सिर्फ यानमिंग के सामने तक ही है, सिर्फ उसे दिखाने के लिए।
अब
वो एक दूसरे के हाल जवाब पूछते हैं। दूसरी तरफ चीजवान यहाँ पर एक लड़की का जिक्र करता है जिसका नाम जिया था, उसे डेलिन पसंद करता था, जिस पर कि डेलिन उससे कहता है कि तुम उसका नाम लेकर नहीं पुकार सकते क्योंकि वो तुम्हारी भाभी है, समझा।
उस
अब जिस पर जीजवान कहता है कि अच्छा जी, लेकिन वो तो मुझे लाइक करती थी। अब जिस पर वो दोनों झगड़ने लगते हैं। दूसरी तरफ वो जब एक दूसरे से बात कर ही रहे होते हैं कि तभी बाहर खड़े गार्ड्स उनके ऊपर नजर रख रहे होते हैं और एक गार्ड तो बिल्कुल दरवाजे पर चिपक कर उनकी बातों को सुन रहा होता है, जिस पर कि जी चौहान एक गुलदस्ता उठाकर उस दरवाजे पे पटक देता है, जिस पर कि उस बंदे के कान फूट जाते हैं और वो वहां से ये कहकर साइड हो जाता है कि शायद अंदर बहुत ज्यादा घमासान युद्ध चल रहा है। अब दूसरी तरफ यहाँ डेलिन जी चौहान को बताता है कि हमारे होने वाले प्रेसिडेंट के किलिंग लिस्ट में सबसे पहला नाम तुम्हारा और दूसरा यिंग शिंग का है, क्योंकि यिंग शिंग की ईस्टर्न आर्मी बहुत ज़्यादा बड़ी थी और उसकी पावर भी वहाँ पर काफ़ी बड़ी थी। कहीं समय आने पर वो उसे गिरा देता, इसी डर के वजह से यानमिंग हुआ ने उसे मारने का प्लान बनाया हुआ है।
इस
इसके बाद वो यानमिंग हुआ के सारे सीक्रेट्स को खोल देता है अपने दोस्त के सामने और कहता है कि जानते हो यानमिंग हुआ की नज़र आनिंग के ऊपर भी है, क्योंकि वो एक जरिया बन सकती है उसके काम को आसान करने का। और इसके बाद वो दोनों रात को मिलने का प्लान बनाते हैं। बाहर निकलने से पहले डैनिन उसे बहुत ज़्यादा मारता भी है, जिससे कि चोटों के निशान विजिबल हो और बाहर लोगों को यकीन हो जाए कि उन दोनों ने वाकई में अंदर फाइट करी है। यहाँ हम आनिंग के घर का सीन देखते हैं जहाँ पर कि कार्डा भी अब आ चुकी थी। अब उन दोनों के बीच में भी काफ़ी अच्छी फ्रेंडशिप हो चुकी थी। जब वो दोनों साथ में बात कर ही रहे होते कि तभी वहाँ पर चीजवान भी पहुंच जाता है बिल्कुल बुरी हालत में, और उसकी हालत को देखकर सबके सब उसके लिए चिंता करने लगते हैं। जैसे ही आनिंग उसके पास आती है और कहती है कि तुम्हारी ये हालत किसने करी, और इसलिए अब वो उसकी फिक्र करने लगती है, जिस पर जी चौहान अब उसका हाथ पकड़ता है और कहता है कि मैं तुमसे एक बात बोलना चाहता हूँ, जिस पर कि आनिंग को लगता है कि शायद अब जी जान उसे प्रपोज करने वाला है, लेकिन वो उससे कहता है कि तुम मुझे कुछ पैसे दे सकते हो।
की
अब जिस पर क्या आनिंग को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है और वो उसके वहीं पर ही धक्का मारते हुए चले जाती है। दूसरी तरफ वो यही ड्रामा आकर बाईवान के सामने भी करता है, जिस पर कि बाईवान भी उसे लात मार के नीचे गिरा देती है और वो सबके सब वहां से चले जाते हैं। असल में जी जॉन को पैसे इसलिए चाहिए थे क्योंकि जब उसने डैनियल के साथ फाइट करी थी तो वहाँ के तोड़ फोड़ की वजह से उसके ऊपर काफी बड़ा फाइन लगा हुआ है। दूसरी तरफ जब यहाँ पर जी जवान बाहर घूम रहा होता है तभी स्टेफिन उससे पास आता है और कहता है कि तुम्हारी ये हालत किसने करी, जिस पर कि जी जवान कहता है कि डैनियल ने दिखाने के चक्कर में मेरे ऊपर अपने हाथ साफ करती है, उसने मुझे इतना पीटा कि पूछो मत। जिस पर कि स्टैवलिन हंसने लगता है और कहता है कि वैसे तुम्हें अपने ऊपर नजर रखनी चाहिए क्योंकि अब तुम यन मिंगहुआ के इलाके में हो और यहाँ तुम्हें मारने का काम उसका और भी ज्यादा आसान हो चुका है। इसके बाद वो उसे अलर्ट करते हुए अंदर जैसे ही जाता है तो उसे वहाँ पर आने के बगल में बैठी हुई काडा दिखती है और उसने उसे पहली बार देखा था। पहली नजर में उसे काडा से प्यार हो जाता है। डिनर के टाइम पर भी वो सिर्फ काडा को ही देखते जा रहा था। ऐसी उसकी उलपटांग हरकतों को देखकर जॉन को लगता है कि इससे पहले हमारा सख्त लौंडा यहाँ पे पिघल जाए, इसलिए वो उसे अपने साथ ले जाता है एक बार में। और यहाँ पर उन्होंने अपने आप को पूरा ढका हुआ था जिससे कि कोई भी उन्हें ना पहचान पाए। यहाँ जैसे स्टैवलिन डेलिन को वहाँ पर देखता है तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होता है क्योंकि वो तीनों के तीनों ही बचपन के दोस्त हैं। इसके बाद वो साथ मिलकर पार्टी करने लगता है और अपनी बचपन की यादों को एक बार फिर से ताज़ा करने लगते हैं। यहाँ पर वो दोनों के दोनों चीजवान को अलर्ट होने के लिए कहते हैं। तभी वहाँ पर डैनियल की नज़र एक लड़के के ऊपर जाती है जो कि अपने साथियों के साथ वहाँ पर आया हुआ था और उसके स्टेटस को देखकर डैनियल को लग रहा था कि शायद वो किसी रॉयल फैमिली से बिलोंग करता है, इसलिए इससे पहले कि वो लोग डैनियल को पहचानते वो अपने सबसे अलविदा कहकर वहाँ से चले जाता है। अब यहाँ पर जी चुआन और उसका दोस्त स्टैवलिन ही बचे थे। यहाँ दूसरी तरफ स्टैवलिन जी जॉन से कहता है कि जानते हो वो ओल्ड रेजिडेंट तुम्हें बहुत ज़्यादा याद करता है, वेल तुम्हें उनसे मिलने के लिए जाना चाहिए। अब जिस पर कि जी जॉन उससे नहीं मिलना चाहता था इसलिए वो बात को टाल देता है। दूसरी तरफ हम उन्हीं लोगों को देखते हैं जो कि और किसी के बारे में नहीं बल्कि आनिंग के बारे में बातें कर रहे होते हैं, उसकी खूबसूरती के बारे में और उसके पैसों के बारे में, उसके रुतबे के बारे में कि वो कितनी ज़्यादा बड़ी है इतनी कम उम्र में भी। लेकिन हद तो तब हो जाती है जब वो आनिंग के बारे में बुरा सुरा कहने लगता है। ये बात सुनकर जी जॉन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है और अब वो यहाँ पर उस वाइन के गिलास से उस लड़के का सर फोड़ देता है, जिस पर कि अब उन लोगों की आस में झड़प हो जाती है। यहाँ वो लोग एक दूसरे से लड़ने लगे थे। यहाँ वो दोनों के दोनों भाई उनसे फाइट तो करते हैं बट वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा थे इसलिए वो हार जाते हैं और इसके बाद वो लोग भी मिलकर उन्हें बहुत ज़्यादा पीटते हैं। हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि जी चुआन और स्टेवलिन नाले के पास पड़े हुए थे। तभी कोई सिपाही आकर उन्हें उठा कर ले जाने लगते हैं। उन्हें लगता है कि शायद वो लोग मर चुके हैं। तभी अचानक से जी चुआन अपनी आंखें खोलकर बैठ जाता है। ये चीज देखकर वो सिपाही डर जाते हैं। अब इससे पहले कि वो सिपाही और उनका लीडर उनकी यूनिफॉर्म को देखकर उन्हें पहचानते, जी चुआन स्टेवलिन के साथ उस जगह से निकल जाते हैं अपना चेहरा छुपाते हुए। यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्टेवलिन को प्रेसिडेंट से काफी ज्यादा डांट भी पड़ती है इसी बारे में और वो उसे वार्निंग देते हैं कि अगले बार से ये चीज नहीं होनी चाहिए। दूसरी तरफ हम यन मिंग हुआ को देखते हैं जो कि एक बंदे को एक लेटर देता है और कहता है कि उसे इस पर निंग के स्टैम्प चाहिए। और जैसे ही वो अपनी गाड़ी के अंदर आता है तो उसका सबऑर्डिनेट उससे कहता है कि अब ये बात इतनी भी ज़्यादा बड़ी नहीं है, निंगी तो बची है जी चुआन फैमिली में, उसे हटाना इतना ज़्यादा मुश्किल काम भी नहीं है। जिस पर कि यन मिंग कहता है कि जी चुआन फैमिली का नाम बहुत बड़ा है, अगर हमने कुछ भी करा तो बाकी लोगों को हमारे ऊपर शक हो जाएगा, लेकिन मैं तो यहाँ पर निंग को अपने एक हथियार की तरह यूज करना चाहता हूँ। और इसके बाद यन मिंग यिंगशिंग के बारे में बात करता है।
हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि यिंगशिंग अपने ही लोगों के बीच में मारा जाए और नाम भी हमारे ऊपर ना आए। और इसके बाद हम देखते हैं कि यानमिंग प्रेसिडेंट से मिलने के लिए जाता है। यहाँ पर वो दोनों के दोनों कहीं ना कहीं एक दूसरे से नफरत तो करते हैं, पर तब भी उन्हें एक दूसरे को फेस करना पड़ता है। यहाँ पर यानमिंग प्रेसिडेंट के सामने एक बात रखता है कि क्यों ना हम पार्टी रखें और उस पार्टी में हम अपने सोल्जर्स को रिवॉर्ड दें और उन्हें सम्मानित करें। वेल, इसके बाद वो वहाँ से चले जाता है। उसके जाने के बाद प्रेसिडेंट को उसके ऊपर काफी ज्यादा गुस्सा था, जो कि उनकी शक्ल देखकर साफ पता चल रहा था। दूसरी तरफ हम उन सबको देखते हैं जो कि मिलकर बैठे हुए थे और बात कर रहे होते हैं कि अब डीमन क्लैन को हराने के लिए ईस्टर्न की तरफ डैनियल को भेजा हुआ है और डैनियल तो कितना ज्यादा बेरहम है। ये बात सुनकर उस प्रिंसेस को काफी ज्यादा दुख होता है कि इतना कुछ हो रहा है और वो यहाँ दुश्मनों के साथ बैठकर मजे कर रही है, इसलिए वो वहाँ से दुखी होकर चले जाती है। ये देखकर निंग उसके पीछे जाने लगती है। तो उससे तो स्टैफलिन भी, जिस पर कि जीजवान उसे रोक लेता है और कहता है कि तुम कहाँ जा रहे हो, तुम्हें इस बात से फर्क क्यों पड़ता है कि वो दुखी है। इसके बाद वो उसे एप्पल खाने के लिए कहता है। यहाँ जब दूसरी तरफ जीजवान निंग के कमरे के होते हुए जा ही रहा था कि तभी उसे उसके कमरे से कुछ आवाज आती है, जिस पर कि उसे लगता है कि शायद निंग अपने कमरे में है और जैसे ही वो वहाँ से जा ही रहा होता है कि तभी उसे रास्ते में निंग दिखती है। ये देखकर वो काफी ज्यादा हैरान होता है कि आखिर फिर निंग के कमरे में कौन है, जिस पर कि वो निंग को उसके कमरे से जाने के लिए रोक देता है और उसे कुछ बनाने के लिए कहता है। दूसरी तरफ वो निंग के कमरे पे जाता है जहाँ पर कि हम निंग को देखते हैं, मानो कि वो वहाँ पर कुछ ढूंढने की कोशिश कर रहा हो। वो सारे के सारे ड्रॉर को ढूंढने लगता है बट उसे वो चीज नहीं मिलती है। तभी अचानक से जी चुआन भी उसे पकड़ लेता है और अंधेरे में ही वो उसे बहुत ज्यादा कूटता है। लेकिन जैसे ही वो लाइट चलाता है तो वो ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि वो और कोई नहीं बल्कि यूमिंग है, जिस पर कि जी चुआन बहुत ज्यादा हैरान होता है। अब यहाँ पर जी चुआन उससे कहता है कि तुम निंग को मारना चाहते हो, जिस पर कि यूमिंग कहता है कि ऐसी बात नहीं है, मैं तो बस यहाँ पर इस लेटर के ऊपर उसके स्टैम्प लेने के लिए आया था और ये वही बंदा था जिसे कि यनमिंग हुआ ने लास्ट टाइम इस लेटर में स्टैम्प लेकर आने के लिए कहा था। जिस पर कि जीजुआन कहता है कि ये बात तो किसी को मार देने से भी बहुत ज्यादा बड़ी है। अब जिस पर यूमिंग जीजुआन से माफी मांगता है और कहता है कि तुम तो जानते हो ना, अगर मैं ये काम नहीं करता तो यन मिंग हुआ मुझे भी मरवा देता, लेकिन प्लीज मैं आज के बाद ऐसे कभी नहीं करूंगा। जिस पर कि जुआन कहता है कि ठीक है आज ऐसा हो गया बट अगले बार से प्लीज ऐसा मत करना। यहाँ पर वो उसे एक आखिरी चांस देता है क्योंकि गलती तो सबसे ही होती है और वो तो उसका भाई है। यहाँ वो कहता है कि हम सांप भी मार देंगे और लाठी भी नहीं टूटेगी, इसका मतलब कि वो स्टैम्प तो लगाएंगे बट जी जुआन के प्लान के हिसाब से, और वो दोनों यही करते हैं। दूसरी तरफ हम डैनियल को देखते हैं जो कि डीमन आर्मी को हरा कर अब सीधा अपने घर चले जाता है, ना कि चीफ कमांडर को रिपोर्ट करने के बदले। दूसरी तरफ घर में हम एक लड़की को देखते हैं जो कि और कोई नहीं बल्कि डैनियल की वाइफ होती है, यानी कि वही लड़की जिसका नाम जिया है। यहाँ उसकी वाइफ उसे एक लेटर पकड़ाती है और कहती है कि तुम्हारे लिए भेजा है। जिस लेटर को पढ़ने के बाद डैनियल हंसने लगता है और कहता है कि मुझे नहीं पता था जीशान इतना ज़्यादा चालाक होगा। उसे मुस्कुराता हुआ देखकर उसकी वाइफ उससे पूछती है कि लगता है किसी ने तुम्हें लव लेटर भेजा है, है ना।
अब जिस पर डैनियल उससे कहता है कि तुम मेरे ऊपर शक कर रही हो, अब जिस पर उसकी वाइफ कहती है कि नहीं, मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा यकीन है। फिर तभी वहाँ पर उसका एक सबॉर्डिनेट भी आ जाता है जो कि उससे कहता है कि तुम्हें चीफ ने बुलाया है। उसी तरफ हम देखते हैं कि वहाँ पर यनमिन हुआ और वो बाकी ऑफिसर्स मिलकर पार्टी कर रहे होते हैं, बट कहीं ना कहीं उनके अंदर डर बैठा हुआ था यनमिंग हुआ का कि जो भी ऑफिसर यनमिंग हुआ की बातों को नहीं मानता था वो उसे मरवा देता था। डैनियल के वहाँ पहुँचने पर यनमिंग हुआ उससे कहता है कि जानते हो ना, मैं सबके ऊपर नजर रखता हूँ, इवन कि अपने नीचे काम करने वालों के ऊपर भी, कि वो मेरे लिए कितने ज़्यादा लॉयल है और कितने ज़्यादा नहीं। यहाँ पर वो डैनियल के ऊपर इशारा कर रहा था, जिस पर कि डैनियल बड़ी आसानी से सिचुएशन को हैंडल कर लेता है। दूसरी तरफ वो कहता है कि मेरी आर्मी आपके सिर्फ एक इशारे के इंतज़ार में खड़ी। इसके बाद हम मॉर्निंग का सीन देखते हैं जहाँ पर कि आज मिलिट्री कॉन्फ्रेंस का डे था। आज के दिन जितने भी ऑफिसर्स ने डीमंस को हराने में मदद करी थी उनको रिवॉर्ड दिया जाएगा। वहाँ पर जी जवान और बाकी सब लोग भी पहुँच जाते हैं, बट रास्ते में दरवाजे के अंदर जाने से पहले उनसे उनके वेपन्स ले लिए जाते हैं। इसका मतलब कि जी जवान को पहले ही शक हो जाता है अंदर कुछ ना कुछ तो होने वाला है, तो जिस पर वो भी बिना हिचकिचाए अपनी तलवार को उसे दे देता है। अब अंदर पहुंचने पर वो सीधा स्टैवलिन के पास जाकर पहुंचता है और कहता है कि तुम्हें नहीं लगता आज कुछ तो गड़बड़ है, उन्होंने हम सबसे हमारे हथियार पहले ही मांग लिए। उसके जवाब में स्टैवलिन कहता है कि तुम्हें चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने टेबल के नीचे पहले ही हथियार छुपा कर रखे हैं। इस बात पर जीशु आदमी बहुत ज़्यादा हैरान होता है। दूसरी तरफ हम यन हुआमिंग को देखते हैं जो कि जब अंदर आता है तो उसके बगल में डैनियल भी था। इवन कि वो डैनियल को ऐसे ट्रीट कर रहा था जैसे कि वो उसका बहुत ज़्यादा लॉयल गार्ड हो। यहाँ पर वो डैनियल को आज कमांडर की पोस्ट भी देने वाला था, जिसके बाद डैनियल सबसे ज़्यादा यंगेस्ट कमांडर बन जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यन हुआ मिंगा सीधा प्रेसिडेंट की चेयर में जाकर बैठ जाता है। तो ये देखकर बाकी के लोग बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं क्योंकि अभी प्रेसिडेंट जिंदा है और उसके रहते हुए वो उनकी चेयर में कैसे बैठ सकता है। आज उन्होंने फंक्शन इसलिए अटेंड नहीं करा क्योंकि उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। अब ये देखकर स्टैवलिन को तो बहुत ज़्यादा गुस्सा आती है, बट जी जॉन उसे रोक देता है। अब किसी ना किसी ने आवाज़ तो उठानी थी, इसलिए दूसरी तरफ का एक शोल्डर खड़ा होता है और कहता है कि आप ऐसे नहीं कर सकते। और जैसे ही वो आवाज़ उठाने की कोशिश करता है तो हम देखते हैं कि डैनियल बड़ी बेरहमी से उसे मार देता है। तो ये देखकर उसका दूसरा साथी डैनियल के ऊपर अटैक कर देता है। तो तभी वहां पर यन हुआमिंग के दूसरा ऑफिसर आकर उसे भी मार देता है उन सारे लोगों के सामने। और ये देखकर सबके सब डर जाते हैं। दूसरी तरफ हुआमिंग को तो रत्ती भर डर भी नहीं था कि उसने इतने सारे लोगों के सामने दो लोगों का मर्डर करवा दिया। इसके बाद भी वो मीटिंग को जारी रख रहा था। तभी वहाँ पर बाई हुआन बीच में आती है और बिना डरे इंस्पेक्टर से कहती है कि तुम अभी की अभी यन हुआमिंगा के खिलाफ कंप्लेन लिखो।
उसने हम सबके सामने दो लोगों का मर्डर करा दिया, लेकिन जिस पर हम देखते हैं कि वो इंस्पेक्टर उसे रिजेक्ट कर देता है। और दूसरी तरफ यन हुआमिंग के इशारे पर डैनियल हुआन की तरफ बढ़ने लगता है उसे मारने के लिए। तो ये देखकर जी जॉन और उसके बाकी साथी भी उसे बचाने के लिए उसे घेर लेते हैं। बात को बढ़ता देख बाहर के कुछ शोल्डर्स भी अंदर आकर जी जॉन और उसके साथियों को पॉइंट आउट कर लेते हैं। इससे पहले कि कुछ होता, हम यहाँ पर शिविंग को देखते हैं जो कि ईस्टर्न रीजन का काफी बड़ा कमांडर था। वो खड़ा होता है और कहता है कि हाँ, मैं भी इस बात से सहमत हूँ, यन हुआमिंग के ऊपर अभी के अभी कंप्लेन दर्ज होनी चाहिए। और उसके खड़े होने पर उसकी पूरी की पूरी फोर्स भी खड़ी हो जाती है। ये देखकर बाकी के कुछ कमांडर्स और लीडर भी हुआमिंग के अगेंस्ट हो जाते हैं। अब अपने आप को सबके अगेंस्ट देखकर यहाँ पर हम देखते हैं कि डैनियल जैसे ही कमांडर शिमिंग के ऊपर अटैक करने के लिए जा रहा था तो बीच में जी श्वान से उसकी फाइट होने लगती है और वो एक बार फिर से वहाँ पे नकली फाइट करता है, जिस पर कि डैनियल ऐसा प्रिटेंड करता है कि वो बहुत ज़्यादा घायल हो चुका है। और दूसरी तरफ उस बिजली पैदा करने वाले आदमी को तो जी जवान और स्टैवलिन साथ में बहुत मारते हैं। तभी बाहर से कुछ सोल्जर्स सामने आते हैं और वो यन हुआमिंग को बताते हैं कि शिमिंग की पूरी आर्मी ने हमें चारों तरफ से घेर चुका है, अब हम कुछ भी नहीं कर सकते। अब जिस पर यन हुआमिंग को ना चाहते हुए भी उनसे पीछे हटना पड़ता है। वो उस कॉन्फ्रेंस को बीच में ही बंद कर देते हैं। इसके बाद सारे के सारे सोल्जर्स और शिमिंग सबके सब वहाँ से जाने लगते हैं। जब शिमिंग जा रहा होता है तो वो जी चौहान से कहता है कि तुम लोग तो बहादुर हो ही, बट मैं बाईचौन की बहादुर से तो और भी ज़्यादा खुश हूँ। भले ही वो लड़की थी लेकिन उसने तब आवाज़ उठाई जब कोई बड़ा सा बड़ा नहीं उठा पाया। और वो उन दोनों से ये भी कहता है कि तुम्हें अपनी इस फीमेल बेस्टी का ध्यान रखना चाहिए। और ये कहकर वो तो एक दूसरे को अलविदा करके उस जगह से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद जी जॉन और स्टैवलिन उन दोनों को भी आनिंग के घर जाने के लिए कहते हैं। इसके बाद वो दोनों के दोनों डैनियल से मिलने के लिए आए होते हैं और वो वहाँ पर डैनियल को बहुत पीटता है। स्टैवलिन उससे पूछता है कि आखिर तुमने उस बेकसूरों को क्यों मारा, जिस पर डैनियल कहता है कि मैं क्या करता, मैं वहाँ पर कुछ भी नहीं कर सकता था। क्या मैं हुआमिंग के सामने अपनी सारी पोल खोल देता और ये दिखा देता कि मैं उसका वफादार नहीं हूँ? सालों से जो हम प्लानिंग करते आ रहे हैं वो एक ही साथ बर्बाद हो जाती, और भले ही इसमें एक बंदे की कुर्बानी देनी पड़ी तो फिर क्या जा रहा है। जिस पर स्टैवलिन कहता है कि जब तुम भाईजान की तरफ बढ़ रहे थे उस टाइम पर जब हम भी खड़े थे तब तो तुम हम सबको भी मारने वाले थे। जिस पर डैनियल उससे कहता है कि मैं ऐसा कभी नहीं करता। लेकिन बड़ी बात तो ये है कि भले हम कमांडर और कुछ भी हो लेकिन सारी की सारी फोर्स तो अभी भी यन हुआमिंग के अंडर ही है, आखिर हम उन्हें कैसे रोकेंगे। अब जिस पर जी जवान के दिमाग में एक शैतानी आइडिया आता है और वो कहता है कि ये काम जरूर करेगा। उसके आइडिया को सुनने के बाद स्टैवलिन और डैनियल कहते हैं कि लगता है कि ये हमारी जरूर तेरहवीं कराने में भी कोई कसर नहीं छोड़ेगा। लेकिन तब भी वो तीनों की तीनों उस आइडिया में एग्री हो जाते हैं। उसी तरफ हम यन हुआमिंग को देखते हैं जो कि अपने लोगों से कहता है कि शिमिंग अभी तक शहर से बाहर नहीं गया होगा और इससे हम जाने भी नहीं देंगे। जैसे वो वहाँ पर पहुंचेगा तो मैं मेन दरवाजे बंद कर देना है। और वाकई में होता भी यही है। ये देखकर शेमिंग उससे कहता है कि आखिर तुम ये क्यों कर रहे हो? उसके जवाब ना देखकर यान हुआमिंग उसके ऊपर अटैक कर देता है। और उनकी तो पूरी प्लानिंग थी कि आज वो शिमिंग को मार कर ही रहेंगे, बट अफसोस उनका प्लान फेल हो जाता है क्योंकि अचानक से कोई दरवाज़ा खोल देता है जिससे कि बाकी शिमिंग की फोर्स भी वहाँ पर पहुँच जाती है, जो कि अब यान हुआमिंग के ऊपर भारी पड़ने लगती है। इसी मौके का फायदा उठाकर शेमिंग भी उस सिटी से निकल जाता है। दूसरी तरफ डैनियल यन हुआमिंग के एक वफादार के पास आता है और कहता है कि हमने शिविंग को मार दिया है। जब मैं डीमन ट्राइब के साथ फाइट करके आ रहा था तो मैं वहां से तुम्हारे लिए गिफ्ट लेकर आया हूँ, यानी कि वही प्रिंसेस जो कि बिल्कुल परी की तरह दिखती है। ये बात सुनकर वो काफी ज्यादा खुश होता है क्योंकि उसने कार्ड के बारे में पहले भी सुन लिया था। जैसे ही वो जल्दीबाजी में बक्सा खोलता है तो वो खाली होता है। इससे पहले कि वो कुछ बोल पाता, डैनियल उसे मार देता है। और डैनियल के सिपाही और कोई नहीं बल्कि उसी के दोस्त थे। जी जॉन उससे कहता है कि तुम्हें अब जन्नत में ही मिलेगी। इसके बाद वो तीनों के तीनों दोस्त मिलकर उसकी लाश को ठिकाने लगा देते हैं। इसके बाद वो डैनियल से कहते हैं कि जब तक वो इशारा ना करे डैनियल अपनी आर्मी को लेकर यहाँ पर ना पहुंचे। और अब यहाँ पर जी जॉन जाकर अर्निंग को अलर्ट कर देता है कि आज के दिन वो महल से बाहर ना निकले क्योंकि यन हुआ मिंग प्रेसिडेंट को मारने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। दूसरी तरफ हम जी जवान को देखते हैं जो कि सेंट्रल आर्मी के पास आए होते हैं, जो कि कॉन्फ्रेंस हॉल में सबके सब बैठे हुए थे। वहां आकर जी जॉन उनसे कहता है कि हम सब की आपस में कोई भी गद्दारी नहीं है, हम सबको प्रेसिडेंट को लेकर लॉयल रहना पड़ेगा। कहीं ऐसा ना हो कि यन हुआमिंग के इशारों पे नाचते नाचते कहीं तो कुछ गलत कदम ना उठा दो। यहाँ पर वो लोग उतने ज़्यादा डरे हुए थे क्योंकि यन हुआमिंग उनकी फैमिली को टॉर्चर किया करता था, इवन कि उन्हें ब्लैकमेल भी। सारे ऑफिसर्स को कमांड देने वाला इकलौता ली शैंग था जिसे कि अब जी चैंग ने मार चुका है। इस बात का यकीन वो उन सबको दिला देता है और उन्हें को चूज करने को कहता है कि उन्हें अब क्या करना है, जिस पर कि वो लोग वहाँ पर आज रात बैठने के लिए तैयार थे, जिस पर कि जी जवान बहुत ज़्यादा खुश होता है कि उसका प्लान आधा कामयाब हो चुका है। दूसरी तरफ हम यन हुआमिंग को देखते हैं जो कि प्रेसिडेंट के घर के बाहर पहुंच चुका था, बट वहां पर प्रेसिडेंट और दूसरी तरफ स्टैवलिन अपनी आर्मी के साथ तैयार था उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। यहाँ पर यन हुआमिंग को जब ये पता चलता है कि उनके यहाँ का सेंट्रल कमांड देने वाला ऑफिसर यानी कि लियो शेंग मर चुका है, तो इसलिए वो दूसरे कमांडर को भेज देता है और अब वो कमांडर उस कॉन्फ्रेंस हॉल में पहुंच जाता है। दूसरी तरफ हम डैनियल को देखते हैं जिसे कि एक इशारा दिखाई देता है, लेकिन वो वो वाला इशारा नहीं था जो कि जी चैंग ने उसे देना था, लेकिन तब भी वो सबके सब वहां से चले जाते हैं हेल्प के लिए। दूसरी तरफ हम यन हुआमिंग को देखते हैं जो कि अब स्टैवलिन की आर्मी के साथ फाइट करते करते उसकी आर्मी कम पड़ जाती है। अपने आप को हारता देख यन हुआमिंग वहां से भागने लगता है। ये देखकर प्रेसिडेंट भी उधर जाने लगता है और आर्मी को ये दिलासा देते हैं कि आज के आज ये मैटर खत्म हो जाएगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जब यन हुआमिंग वहां से भाग रहा होता है तो वो डैनियल को वहां देखकर काफी ज्यादा हैरान होता है क्योंकि डैनियल और उसकी फोर्स भी वहां पर पहुंच चुकी थी।
बट इस बार यही अंतर था कि डैनियल उसके अगेंस्ट था। ये देखकर वो बहुत ज़्यादा हैरान होता है कि उसका इतना लॉयल गार्ड एक गद्दार था, वो तब से उन्हें धोखा देते आ रहा है। अब यहाँ पर डैनियल फाइट के दौरान यान हुआमिंग को हरा देता है और उसके पेट में चाकू घोंप देता है। दूसरी तरफ वहाँ पर प्रेसिडेंट भी पहुंच जाता है जो कि उसके घाव को दबाने लगता है और उसे उतनी तकलीफ देने लगता है और कहता है कि मुझे तो ये बात समझ में नहीं आई, आखिर मेरे भाई ने तुम्हें क्यों चुना था उस टाइम पर, यानी कि ये अन्निंग के पापा नहीं बल्कि अन्निंग के अंकल है, यानी कि चाचा जी। के बाद वो डैनियल को ऑर्डर देता है कि जो भी हुआ मिंग के साथ मिला हुआ है, यानी कि कोई भी, उन सबको मार दिया जाए। और इसके बाद वो यन हुआ मिंग के सीने में तलवार घुसाकर उसका किस्सा हमेशा के लिए खत्म कर देता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि स्टैवलिन और टेनिल ने अपनी आर्मी के साथ मिलकर जितने भी लोग यन हुआ मिंग के साथ मिले हुए थे उन सबको मार देते हैं और देखते ही देखते पूरी सिटी में दर्दनाक मंजर छा जाता है। चारों तरफ लाशें पड़ी हुई थी, यानी कि उन लोगों की फैमिली मेंबर को भी मार दिया जाता है जितने की यन हुआ मिंग के ऑफिसर्स की फैमिलीज थी। दूसरी तरफ इस बात से तो प्रेसिडेंट को कोई भी फर्क नहीं पड़ता कि कुछ सिपाही इस चीज का गलत फायदा उठा रहे हैं, वो तो बस इस मैटर को जल्द से जल्द खत्म करना चाह रहा था। यहाँ हम डैनियल को देखते हैं जो कि सेंट्रल हॉल में पहुंच जाता है। वहाँ पर इतने सारे सिपाही मौजूद थे जहाँ की सिचुएशन जी चौहान ने बड़ी आसानी से हैंडल की हुई थी, लेकिन वो वहाँ पर उन लोगों को मारने के लिए आया हुआ था डैनियल, क्योंकि उन लोगों में से 300 सिपाही यन हुआमिंग के साथ मिले हुए थे। जिस पर वो लोग उनसे कहते हैं कि हमें एक और चांस दिया जाए, हम अपनी गलतियों को सुधार सकते हैं, जिस पर जी चौहान भी उससे कहता है, लेकिन डैनियल उसकी बातों पे एग्री नहीं होता। इस बात पर जी जॉन उससे कहता है कि ठीक है प्लीज़ एक घंटे रुको, मैं अभी के अभी प्रेसिडेंट से इस बारे में इजाज़त लेकर आता हूँ, तब तक तुम इनमें से किसी को भी मत मारना। जिस पर डैनियल एग्री हो जाता है। जी जॉन काफ़ी तेज़ी से प्रेसिडेंट के पास पहुंचता है, जिस पर कि प्रेसिडेंट उसकी बातों से बिल्कुल इनकार कर देता है। तभी वहाँ पर स्टैवलिन भी आ जाता है और वो उसी के साथ प्रेसिडेंट के सामने झुककर अपना माथा फोड़ फोड़ कर उनसे उन आर्मी के लोगों को जाने की रिक्वेस्ट करने देते हैं, जिस पर कि प्रेसिडेंट एग्री हो जाते हैं। इस चीज़ को देखकर चीशवान काफ़ी ज़्यादा खुश था। जैसे ही वो डैनियल के पास जा रहा था और जैसे ही वो उस हॉल में पहुंचता है, ये देखकर उसकी आंखें फटी की फटी रह जाती है कि वो लेट हो गया एक घंटे आने में, और तब तक डैनियल ने उन सारे ऑफिसर्स को मार चुका था। ये चीज़ देखकर उसे डैनियल के ऊपर भी काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आती है। वो कहता है कि क्या तुम अपने दोस्त के लिए दस मिनट भी और नहीं रुक सकते थे, जिस पर डैनियल उससे कहता है कि इस चीज़ का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि तुम्हें क्या लगता है वो बूढ़ा लोमड़ी अगर आज ये सारे के सारे ऑफिसर छूट भी जाते तो क्या वो अगले दिन उन्हें नहीं मारता।
था।
लेकिन यहाँ पर जी श्वान काफ़ी ज़्यादा सदमे में चले जाता है। उन मौत का जिम्मेदार वो खुद ही को ठहरा रहा था कि काश वो थोड़ी देर और पहले आ जाता।
और
रोते रोते वो अपने घर की तरफ जाने लगता है। रात से सुबह भी हो जाती है। हम देखते हैं कि अभी भी वो रो ही रहा था।
अब
हम सुबह सुबह देखते हैं कि सारी सिटी को साफ कर दिया जाता है, जितनी भी डेड बॉडी थी उन सबको भी फेंक दिया जाता है।
तो
दूसरी तरफ मीटिंग बुलाई जाती है जहाँ पर कि प्रेसिडेंट सारे ऑफिसर्स के साथ मीटिंग करने वाले थे उनके रिवॉर्ड्स और उनके प्रमोशन को लेकर। जब डेरिल वहाँ पर पहुंचता है तो लियो फैंग उसे देखकर काफी ज्यादा गुस्से में होता है, क्योंकि उसने उसकी भी फैमिली मेंबर्स को मरवा दिया था बिना ये सोचे समझे कि वो उसके साथ नहीं था, बल्कि वो तो पहले से ही प्रेसिडेंट के लिए लॉयल था।
उस
जैसे कैसे करके प्रेसिडेंट वहाँ के मैटर को संभालते हैं और अब वो यहाँ पर सारे ऑफिसर्स का प्रमोशन कर देते हैं, सिवाय जी चैंग को छोड़कर। जब ये दोनों के दोनों भाई इस बारे में बात करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि इसलिए क्योंकि कल प्रेसिडेंट जी चौहान की उस हरकत से बहुत ज़्यादा नाराज़ थे। दूसरी तरफ़ जी चौहान को देखते हैं जो कि उसी कब्रिस्तान में आया होता है जहाँ पर कि उन्हीं सारे सेंट्रल आर्मी के जवानों को दफनाया हुआ था। वो उन सबसे माफ़ी माँगता है कि वो थोड़ी देर लेट आया, अगर वो पहले आ चुका होता तो शायद वो उन सबको बचा लेता। दूसरी तरफ़ उसकी ऐसी हालत आनिंग भी देख रही होती है। यहाँ जब घर में काडा अकेली होती है तो वहाँ पर उससे मिलने स्टैवलिन आता है। वो उससे कहता है कि प्लीज़ गलत मत समझना, तुमने कहा था कि तुम्हें ये सिटी घूमनी है तो आज मैं तुम्हें घुमाने ले जा सकता हूँ, मेरे पास टाइम भी है, जिसपे कि काडा उससे एग्री हो जाती है। और इसके बाद वो पूरी कैपिटल घूमने के लिए चले जाते हैं। प्रिंसेस काडा तो कितने दिनों बाद बाहर निकली थी, उस जगह को देखकर भी वो काफ़ी ज़्यादा खुश होती है। वहाँ पर उसे एक मन्नत वाला फाउंटेन भी दिखता है जहाँ पर कि वो दोनों के दोनों साथ में एक मन्नत मांगते हैं। उसके बाद वो उसे बेकरी की दुकान में लेकर आता है, जहाँ पर आकर उस बेकरी की मालकिन काडा को स्टैवलिन की वाइफ समझ लेती है गलती से। लेकिन इसके बाद वो काडा को बताती है कि जानते हो जब स्टैवलिन छोटा था तो वो भी बड़े होकर बेकरी संभालना चाहता था, बट हालात कुछ ऐसे ही आ गए कि उसे आर्मी में ज्वाइन होना पड़ा। यहाँ इसके बाद स्टैवलिन और कार्डा एक दूसरे को बहुत ज़्यादा वक्त देते हैं, जहाँ पर कि वो एक दूसरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से जान जाते हैं। घर पहुँचने के बाद स्टैवलिन जी चौंग के साथ बाहर जाता है, जहाँ वो दोनों की दोनों अपने दिल खोल की बातें करते हैं। जी चौहान कहता है कि मुझे नहीं पता था डैनियल इतना ज़्यादा बेरहम होगा, उसने उन लोगों को ऐसे मार दिया जैसे कि उसके लिए छोटी सी बात हो। जिस पर कि स्टैवलिन कहता है कि अब जैसे कि यन होमिंग मर चुका है, हमने नई तो शुरुआत करनी ही है, अब कुर्बानियाँ तो बीच में होती ही रहती है जंगों में, और वैसे भी डैनियल जितना भी ज़्यादा बेरहम हो पर वो दिल का बुरा नहीं है। और अब यहाँ पर वो जी जवान को ये भी बताता है कि तुम्हें प्रमोशन मिलने के बदले तुम्हारी रैंक और भी ज़्यादा नीचे करके तुम्हें कहीं और पोस्टपोन करा दिया है, क्योंकि प्रेसिडेंट तुमसे बहुत ज़्यादा नाराज़ है, तुम्हें अब सतर्क रहना होगा। इस पर जी जवान को इतनी ज़्यादा फिक्र नहीं थी, पर जब स्टैवलिन उसे ये भी बताता है कि कमांडर यीशिंग मर चुकी है तो ये बात सुनकर वो बहुत ज़्यादा हैरान होता है। अब हमें शिविंग दिखाया जाता है जब वो ईस्टर्न रीजन की तरफ जा रहा होता है कि तभी वहाँ पर ले होंग अपने लोगों के साथ पहुंच जाता है और वो शिमिंग को मार देता है। तो असल में हुआ ये था कि जब यन हुआमिंग नहीं मरा था उससे पहले उसने ले होंग को ऑर्डर दिया था कि वो शिमिंग को रास्ते में रोक कर ही मार दे, और होता भी यही है। कुछ दिनों बाद शिमिंग मारा जाता है और आज उसका फनरल था, जिस पर कि हम देखते हैं कि सबके सब दुखी थे, इवन की जी चुआन भी। पहले ही वो इतना ज़्यादा दुखी था, शिविंग की मौत के बाद तो वो और भी ज़्यादा टूट जाता है, इसलिए वो वहाँ पर एक रूल तोड़ के उस फनरल से उठकर वहाँ से चले जाता है, जो कि बिल्कुल रूल के खिलाफ था। ये देखकर बाकी के लोग वहाँ पर बातें करने लगते हैं। दूसरी तरफ जी चुआन के पास एक लेडी ऑफिसर आती है और वो उसे बताती है कि आपकी आज की हरकत को देखकर प्रेसिडेंट तुमसे मिलना भी नहीं चाहते हैं आखिरी बात, और उसे कल ही साउथ ईस्टर्न जगह की तरफ निकलना होगा। वो लड़की जो इन्फॉर्म करने आई थी वो कार्डा को देखकर पहचान लेती है और यहाँ पर ये रिवील होता है कि वो लड़की स्टैवलिन को पसंद करती थी और कार्डा को देखकर उसे काफी ज्यादा जेलसी फील भी होती है। अब हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि जी जवान अपने दोस्तों के साथ साउथ वेस्टर्न की तरफ जा रहा होता है।
बोट के ज़रिए। आज उसका मूड काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, इसलिए वो अपने दोस्तों को जोक भी सुनाने लगता है, लेकिन उसके बकवास से जोक को सुनकर उन सबको उल्टियाँ आने लगती है। दूसरी तरफ़ हम ले होंग को देखते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा पछता रहा होता है कि आखिर उसने यन हुआमिंग का साथ क्यों दिया, अब तो वो मारा जाएगा और वो बहुत ज़्यादा पैनिक हो जाता है। तभी उसके सामने एक बंदा आता है, उसने कि अपने आप को पूरा ढका हुआ था और वो उसकी हेल्प करने के लिए कहता है। दूसरी तरफ़ हम ईस्टर्न रीजन की तरफ़ काफ़ी ज़्यादा डिमोनिक लोगों को देखते हैं, जो कि इंसानों की आधे से ज़्यादा ज़मीन के ऊपर कब्जा कर चुके थे और वो वहाँ पे नारे लगाते हुए जा रहे थे कि वो इंसानों को हरा देंगे। दूसरी तरफ़ हम एक वाइट हेयर वाले बंदे को देखते हैं, जिसके पास वही नकाब वाला बंदा आया होता है, जिसने कि अपना चेहरा ढका हुआ था और उसने लियो फेंग के साथ भी हाथ मिला लिया था। यहाँ वो वाइट हेयर वाला बंदा उससे कहता है कि अब हम ऐसा धमाका करेंगे कि सबके सब देखते रह जाएँगे। दूसरी तरफ़ हम मीटिंग का सीन देखते हैं, जहाँ पर कि डैनियल कहता है कि ईस्टर्न रीजन की हालत और भी ज़्यादा ख़राब हुई जा रही है। हमारे पास इतनी ज़्यादा आर्मी की टुकड़ी भी नहीं है कि हम उस साइड को भेज सके, जिस पर वो अब यहाँ पर प्रेसिडेंट को अपना आइडिया बताता है कि हमें लियो फेंग के साथ हाथ मिला लेना चाहिए, उसे एक बार माफ़ कर देना चाहिए। तो जिस पर प्रेसिडेंट साहब इनकार कर देते हैं और अब वो यहाँ दूसरे बंदे के प्लान पे एग्री हो जाता है। यहाँ हम उस एक कमांडर को भी देखते हैं जिसके अंडर अब जीशवान ने काम करना था। जीशवान को पहले से ही जानता था कि वो कितना ज़्यादा शातिर है, इसलिए आज वो उसे वेट कराने के लिए कहता है। जीशवान जब आर्मी की तरफ़ जाता है तो उससे एक बंदा बताता है कि ये आर्मी ज़्यादा बैटल फ़ील्ड के लिए नहीं जाती है। इसके बाद वो बंदा हंसने लगता है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा, वाकई में तुम फिर से यहीं आ गए, सबको प्रमोशन मिलता है और तुम्हारी रैंक डाउन कर दी। दूसरी तरफ़ उनकी नज़र एक लड़की की तरफ़ जाती है जो कि लड़कों के साथ पंजा लड़ा रही होती है। तभी वहाँ पर जीशान भी आ जाता है। उस लड़की को ऑर्डर दिया जाता है कि अब वो जीशान और उसके लोगों को इस इलाके के बारे में बताए, जिस पर कि अब वो लड़की बड़ी बड़ी बातें करने लगती है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा खतरनाक डीमंस भी रहते हैं, शायद तुमने कभी उनके साथ उनके साथ कभी फाइट करी ही ना हो। उस लड़की को ऐसा लग रहा था कि वो तीनों के तीनों ही काफ़ी ज़्यादा लो लेवल के हैं। और अब उसकी बदतमीजी को देखकर यहाँ पर उस लड़की और बाईवान के बीच में एक शर्त लगती है कि जो भी रेस में सबसे पहले उस पहाड़ी के ऊपर पहुँच जाएगा वही जीतेगा। वेल उस लड़की का नाम टाई होता है। अब यहाँ पर उन दोनों के बीच में मुकाबला शुरू हो जाता है, जहाँ पर बाईवान भी उसको बराबरी की टक्कर दे रही होती है। और इसके बाद जब वो लटक लटक के जा ही रही होती है कि तभी टाई गलती से दलदल में फंस जाती है, जिसमें कि बाई उसकी मदद करती है। आगे जब वो पहाड़ी में जा ही रहे होते कि बाई हॉर्न का हाथ फिसल जाता है, लेकिन यहाँ पर टाई उसकी मदद करती है और वो दोनों के दोनों एक दूसरे की हेल्प की वजह से बराबरी में उस मैच को जीत जाती है। इसके बाद उन दोनों की दोस्ती भी काफी ज्यादा अच्छी हो जाती है। दूसरी तरफ जी शान से मिलने वही कमांडर आता है और कहता है कि देखो मैं तुमसे कितने दिनों बाद मिल रहा हूँ, मैंने तुम्हें बहुत ज्यादा मिस करा। यहाँ पर उसका मार रहा होता है, जैसे कि जी शान को घंटा फर्क भी नहीं पड़ता। अब यहाँ पर उसे तो बस इस चीज की चिंता हो रही होती कि शायद उन दोनों।
से कौन जीता होगा। जैसे वो वहाँ पर पहुँचती है तो बताती कि हम दोनों में से दोनों के दोनों ही फर्स्ट आए हैं। तो ये बात सुनकर अब वो कमांडर से कहता है कि चलो खाने ही चलते हैं। दूसरी तरफ हम दुश्मन आर्मी की तरफ देखते हैं जो कि वो कमांडर होती है, वो कहती है ईस्टर्न रीजन को छोड़ो, हमें सबसे पहले साउथ वेस्ट की तरफ ध्यान देना चाहिए। और यहाँ पर वो एक प्लान बनाकर चले जाते हैं। दूसरी तरफ हम एक गार्ड को देखते हैं जो कि कमांडर को अलर्ट करता है कि लियो फैमिली ज़रूर हमारे तरफ कोई ना कोई चाल चल रही होगी। अब जिस पर उस कमांडर को रत्ती भर भी इस चीज़ की परवाह नहीं थी, वो कहता है कि ये तो रोज का काम है, जिस पर वो गार्ड उसे एक और बार सोचने के लिए कहता है, लेकिन वो वहाँ पर आर्मी नहीं भिजवाता है।
और वो
दूसरी तरफ उसने जी चौहान को पेट्रोलिंग के काम पे लगाया हुआ था, जिस वजह से जी चौहान बहुत ज़्यादा थक जाता है। लेकिन तभी उन्हें आगे से कुछ आवाज़ें सुनाई देने लगती है। उस आवाज़ को सुनकर जी चौहान को शक हो जाता है। अब वो इसे कहता है कि मुझे लगता है कि कोई छोटा खतरा नहीं है बल्कि बहुत बड़ा खतरा होने वाला है। इसके बाद वो उससे कहता है कि तुम जल्द से जल्द जाकर आर्मी को इस बारे में इन्फॉर्म करो, तब तक वो यहाँ का मैटर संभाल लेगा। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि टाई जैसे अपने लोगों के साथ आर्मी को इन्फॉर्म करने के लिए जा ही रही थी कि तभी बीच में लियो की आर्मी भी वहाँ पर आ जाती है। लियो फैमिली की आर्मी टाई के लोगों को मार देती है और टाई को भी, जिस वजह से टाई बेहोश हो जाती है। जब उसकी आँख खुलती है तो उसके लोग उसके आसपास थे। इसके बाद वो अपनी आर्मी को इन्फॉर्म करने के लिए जाने लगते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद उसे शक हो जाता है कि वो उसके लोग नहीं है। इसके बाद वो उनके साथ फाइट करने लगती है। हम देखते हैं कि उन लोगों में से एक लियो फैमिली की वही कमांडर थी। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जी चुआन के साथियों के ऊपर भी उन सारे फैमिली के लोगों ने अटैक कर चुका था। वो आर्मी मिलकर उनके साथ फाइट कर रही थी। तो उसी तरह जी चुआन भी जो कि उस जगह पर पहुंच जाता है जहाँ से कि उसने सिग्नल देना था, लेकिन उस एरिया को भी पूरा लियो फैमिली की आर्मी ने घेर चुका था। अब जिस पर कि जी चुआन अकेले ही उन सारे लोगों से मारता है, लेकिन उनकी तादाद धीरे धीरे करके बढ़ने लगी थी। जैसे कैसे करके जी चुआन ऊपर तक पहुंचता है और जैसे वो आग चलाता है सिग्नल देने के लिए, तो तभी वहाँ पर दूसरा बंदा भी आ जाता है। ऐसी फाइट करते करते वो अपने मकसद में कामयाब हो ही जाता है, सिग्नल ऊपर तक पहुंच जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि वही कमांडर टाई को मार देती है क्योंकि वो उनकी आर्मी बेस का एरिया नहीं बता रही थी। तभी उसकी नजर ऊपर सिग्नल की तरफ जाती है और वो कहती है कि लगता है लेट हो गया, हमें अब यहाँ से जाना होगा। फिर दूसरी तरफ जी चुआन के दोस्त वहाँ पर उसकी मदद के लिए पहुंच जाते हैं और वो कहते हैं कि कौन है जो हमारे दोस्त के ऊपर अटैक कर रहा है। और जैसे ही वहाँ पे हीरो जैसी एंट्री लेता है तो वहाँ पर कोई भी नहीं होता क्योंकि जी चुआन ने तो उन सबको पहले ही मार चुका था। इसके बाद इस बात का पता लगाने के लिए कि वो लोग किस रास्ते से आए थे, जब वो पहाड़ी की एक साइड को खड़ा होता है तो दूसरी तरफ हम देखते हैं कि श्वान और उसके लोग वहाँ पर मौजूद थे। जी चुआन उनसे पूछता है कि वो लोग कौन है, तो जिस पर श्वान झूठ बोलती है और कहती है कि हम पेट्रोलिंग गार्ड्स है। इस बात पर उन दोनों को शक हो जाता है और उन्हीं की तरफ से एक मेंबर एक दूसरे के ऊपर अटैक करता है। अब इससे पहले कि जी चुआन कुछ करता, हम देखते हैं कि श्वान अपने लोगों को लेकर वहां से चले जाती है। और जब जी चुआन और उसके लोग थोड़ा सा आगे जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि वो लोग असल में स्काई रूफ की मदद से वो इस वाले रास्ते से आए थे। तभी वहां पर वो कमांडर भी अपनी आर्मी के साथ आ जाता है, बट वो लेट हो चुका था। वो कमांडर ऑर्डर देता है कि इस जगह की सिक्योरिटी बढ़ा दी जाए, जिस पर कि जी चौहान कहता है मुझे नहीं लगता कि वो लोग अब यहाँ से आने वाले। इसके बाद कमांडर जी चौहान को अपनी ऑफिस में लेकर आते हैं, जहाँ पर वो उसे बताते हैं कि कैदियों से पूछताछ करने के बाद उन्हें पता चला है कि जिन लोगों ने हमारे ऊपर अटैक करा था वो लगभग सौ ही थी और उन्हें लीड करने वाली एक फीमेल लीडर थी। तो सोचो अगर आज हम हार जाते तो हम क्या मुंह दिखाते आगे कि हम एक लड़की से हार गए। अच्छा हुआ कि तुम वहाँ पर सही टाइम पर पहुँच गए और अगर तुम नहीं होते तो पता नहीं आज क्या होता। अब हमें दूसरी तरफ ईस्टर्न रीजन की तरफ दिखाया जाता है, जहाँ पर कि अब सारे के सारे डीमंस और ऑक्सेस मिलकर इंसानों के ऊपर अटैक कर देते हैं। और यही वो जगह थी जहाँ पर कि लियो मंग हाई ने कहा था कि हमारी भेजी गई छोटी सी टुकड़ी काफ़ी होगी, बट ये टुकड़ी एक ही सेकंड में ख़त्म हो जाती है। और इस बात पर प्रेसिडेंट की चिंता और भी ज़्यादा बढ़ जाती है कि उन्होंने डैनियल की बातों को नहीं माना और इस बार भी डैनियल कोई भी मशवरा नहीं देता, जिस पर वो डिसाइड करते कि वो तीन लाख सैनिकों को वहाँ पर भेजेंगे। दूसरी तरफ स्टैवलिन और डैनियल आपस में बात करते हैं तो डैनियल कहता है कि देख लेना ये तीन लाख सैनिक भी कम पड़ जाएंगे, क्योंकि अब तो ईस्टर्न रीजन के वो कुछ लोग बचे कुचे उस किले में छुपे हुए हैं। दूसरी तरफ हम उसी जगह का सीन देखते हैं जहाँ पर कि वो लड़की कह रही होती है कि आखिर प्रेसिडेंट ने लियो मिंग हाई की बातों पे एग्री क्यों है, उसे तो बैटलफील्ड से रिलेटेड कोई ज्ञान है ही नहीं, उसके चक्कर में आज हम सबके सब मारे जाएंगे। लेकिन तब भी वो वादा करते हैं कि वो आखिरी दम तक अपने इस देश के लिए लड़ेंगे। दूसरी तरफ जितनी भी तीन लाख सैनिक भेजी हुई थी उनका अता पता अभी तक नहीं चलता और कुछ दिनों पे दिन बीतते जाते हैं, जिसके बाद तो प्रेसिडेंट का खोपड़ा और भी ज्यादा सनक जाता है। दूसरी तरफ डैनियल कह रहा होता है कि मुझे पूरा यकीन है ले होंग कोई ना कोई साजिश तो रच रहा है। दूसरी तरफ हम ले होंग को देखते हैं जो कि बच गया था। यहाँ दूसरी तरफ वो ऑक्स यानी कि डीमंस के साथ सौदा करने के लिए आया होता है। जैसा कि उसे प्रेसिडेंट के साथ बदला लेना था, इसलिए अब वो ईस्टर्न रीजन में कब्जा करने के लिए डीमंस के साथ हाथ मिला लेता है। दूसरी तरफ हम उस लेडी को देखते हैं जो कि अपने कमांडर के साथ जंग करने के लिए तैयार हो चुकी थी। वो लेडी कहती है कि आज मेरा दिल इतना क्यों घबरा रहा है। तभी वहाँ पर एक सिपाही उन्हें बताता है कि ले होंग की आर्मी ने भी हमें घेर चुका है, अब हम दोनों आर्मी के बीच में फंस चुके हैं। लेकिन तब भी वहाँ पर युद्ध होता ही है। अब हम देखते हैं कि धीरे धीरे करके ले होंग और वो डीमंस उनके ऊपर भारी पड़ने लगे थे और वाकई में इस वाले जंग में वो भारी भी पड़ने लगे थे। ये सब कुछ देखकर अब ले होंग कहता है कि हमें जल्द से जल्द उस फॉस्टर को पार करके कैपिटल की तरफ बढ़ना चाहिए, जिस पर वो क्रोकोडाइल लीडर कहता है कि उसके लिए हमें तुम्हारी मशीन्स की जरूरत पड़ेगी। अब जिस पर ले होंग उसके साथ एग्री हो जाता है। दूसरी तरफ स्टैवलिंग कार्टा से मिलने के लिए आता है। अब उन दोनों को वहां देखकर आनिंग वहां से भाग जाती है उनको अकेला छोड़ के। अब यहाँ पर स्टैवलिन प्रिंसेस से कहता है कि मैं कल सीधा ईस्टर्न रीजन की तरफ निकल जाऊंगा, मुझे नहीं पता कि मैं वापस कभी आऊंगा या फिर नहीं, लेकिन मैं जाते जाते तुमसे एक बात कहना चाहता हूँ। असल में मैंने जब तुमसे पहली नज़र से देखा था मैं तो तब से ही तुम्हें पसंद करने लगा था। और इसके बाद वो उसे एक तोहफा भी देता है और कहता है कि माना कि मेरा दुपट्टा तुमसे काफी ज्यादा कम है, लेकिन मैंने अपनी दिल की बात कह दी, बाकी फैसला तुम्हारा है। जिस पर प्रिंसेस कुछ तो नहीं कहती, सिवाय ना ख्याल रखने के अलावा। हम देखते हैं कि सुबह स्टेवलिन अपने सिपाहियों को लेकर वहाँ से चले जाता है। दूसरी तरफ प्रिंसेस और आनिंग भी देख रही होती है। प्रिंसेस की आंखों में कुछ आंसू भी थे। और अब हम यहाँ दूसरी तरफ देखते हैं जहाँ पर कि किले के ऊपर दोनों आर्मीज ने अटैक कर दिया था और ले होंग के उन मशीन्स के वजह से किले के पास आना अब उनके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो गया था। हम देखते हैं कि वो लोग जी चुआन फैमिली की आर्मी के ऊपर भारी पड़ने लगी थी। अब देखते ही देखते जी चुआन फैमिली के सारी की सारी आर्मी मरने लगी थी धीरे धीरे करके। उनकी उम्मीदें पूरी टूट गई थी कि कोई भी उन्हें बचाने के लिए आएगा, लेकिन आखिरी में हम देखते हैं कि स्टेवलिन वहां पर पहुंच जाता है अपने लोगों को देखकर, जिसको देखकर बाकी सिपाहियों के अंदर भी जज्बा बढ़ जाता है और अब वो सब के सब लड़ने लगते हैं। देखते ही देखते पलड़ा भारी पड़ जाता है और अब वो डिमोनिक आर्मी हारने लग जाती है। अब इस बात पर स्टेवलिन उन लोगों का पीछा करने के लिए जाने लगता है। जाते जाते वो उस कमांडर उस लेडी को कहता है कि तुम इस जगह की प्रोटेक्शन करना और इन लोगों को तो मैं इनके घर पहुंचा के ही आऊंगा। अब हम देखते हैं कि स्टेवलिन की फोर्स पूरी की पूरी उन डिमंस के पीछे हाथ धोकर पड़ चुकी थी। जहाँ पर भी वो रुकते वो उनके ऊपर अटैक करते थे, इवन कि उनका पकाया हुआ खाना भी सारा खाने लग जाते। ये सब कुछ पूरे बीस दिन तक चलता है लगातार, जिसके बाद उन डीमंस की हालत तो पतली हो जाती है क्योंकि वो बिना खाए पिए इतने दिनों से सिर्फ स्टेवलिन की आर्मी से भाग ही रहे थे। लेकिन हम देखते ही देखते काफी ज्यादा दिन बीत जाते हैं। अब यहाँ पर स्टेवलिन की आर्मी के लिए भी खाने पीने की सप्लाईज बंद होने लगी थी धीरे धीरे करके, जिसकी वजह से उसकी आर्मी भी वीक हो जाती है। दूसरी तरफ उसके कुछ लोग भी मारे जा चुके थे, जिसे देखकर उसे काफी ज्यादा दुख होता है, लेकिन खुशी भी थी कि वो उन सारे डीमंस को उनके घर तक भगा के आया। इसका मतलब कि अब वो यहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे। अब हम देखते हैं कि स्टेवलिन अपने लोगों के साथ ईस्टर्न रीजन के स्टेट्स में पहुंचता है और वहाँ की हालत को देखकर वो बहुत ज्यादा हैरान होता है क्योंकि वहाँ पर पूरी की पूरी भूख मंगी चल रही थी। वहाँ लोगों के पास खाने के लिए एक दाना तक भी नहीं था। तभी आगे जाकर उसका स्वागत एक ऑफिसर करता है जिसका नाम गु लैंग था। इसके बाद वो उसे डिनर में इनवाइट करता है। डिनर में स्टेवलिन देखता है कि पूरे टेबल में इतनी तरह की डिशेस रखी हुई थी कि पूछो मत, और बाहर दूसरी तरफ लोग इसी खाने के लिए मर रहे थे। इवन कि स्टेवलिन और वो लोग तो इतने सारे थे भी नहीं, लेकिन वो इस बात पर भी चुप रहता है। यहाँ बात के दौरान स्टेवलिन की नज़र एक ऑफिसर के ऊपर जाती है जिनकी सोच बाकियों के साथ तो बिल्कुल नहीं मिल रही थी। यहाँ दूसरी तरफ वो स्टेवलिन को एक नई डिश ट्राई करने के लिए कहते हैं और जब स्टेवलिन पूछता है कि ये है क्या, तो जिस पर वो बताते हैं कि ये ऑक्स का दिमाग है। इसका मतलब कि स्टेवलिन ने ऑक्स का दिमाग खा दिया था। ये देखकर उसे उल्टियाँ होने लगती है। थोड़ी देर बाद जब स्टेवलिन जा ही रहा होता है तो उसकी मुलाकात उसी ऑफिसर से होती है और वो कहता है कि यहाँ की हालत इतनी अच्छी भी नहीं है जितना कि आप सोच रहे हो। यहाँ के जितने भी लोग हैं वो बहुत ज़्यादा करप्शन करते हैं, जिस वजह से बाहर भूख मंगी छाई हुई है। इवन कि यहाँ के जितने भी ऑफिसर्स थे उन्होंने स्टेट को इतना ज़्यादा लूटा टैक्सेस के माध्यम से और बहुत ज़्यादा, और अब तो गुलैन और उसके लोग भी यही काम कर रहे हैं। जब इस बारे में जब ग्रेसिया को पता चला उसने सारे के सारे सबूत भी इकट्ठा कर लिए थे, लेकिन इन लोगों ने उसे भी मरवा दिया। अब जिस पर स्टैवलिन उसे भरोसा देता है कि वो ज़रूर हेल्प करेगा। जैसे ही वो लोग बाहर जाते हैं वहाँ पे उन्हें काफ़ी ज़्यादा सेना दिखाई देती है जो कि प्रोटेस्ट कर रहे होते हैं उसी ऑफिसर के लिए जिसका यांग ने मर्डर करा दिया था, और वो ऑफिसर ग्रेसिया के लिए न्याय मांगने आए थे। लेकिन जिस पर स्टैवलिन वहाँ के मैटर को संभाल लेता है और उन लोगों को वादा देता है कि वो ज़रूर कमांडर ग्रेसिया को न्याय दिलाएंगे, जिस पर वो लोग एग्री होकर भी वहाँ से चले जाते हैं। तभी वहाँ पर गुलान बाहर आता है और ये देखकर वो काफी ज्यादा खुश होता है कि स्टैवलिन ने वहाँ की सिचुएशन को हैंडल कर दिया। अगले दिन स्टैवलिन डैनियल को एक लेटर भेजता है जिसमें कि उन्होंने इसी करप्शन के बारे में लिखा था। अब डैनियल का सबऑर्डिनेट वहाँ पर आता है, वो स्टैवलिन से कहता है कि डैनियल ने कहा है कि आप मुझे वो सबूत और इन बाकी लोगों को भी अपने साथ ले जाने की इजाजत दे दीजिए, जिस पर स्टैवलिन वही करता है और उन लोगों को अरेस्ट कराकर डैनियल का सबऑर्डिनेट उसे ले जाता है। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि रास्ते में जाकर डैनियल का वही बंदा सबूतों को भी जला देता है और उन करप्टेड लोगों को भी मार देता है। स्टैवलिन की ऐसी बहादुरी के बारे में आनिंग न्यूज़पेपर में पढ़ रही होती है और अपने अंकल को भी सुना रही होती है, जिस पर उसके अंकल कहते हैं कि अब तुम्हें भी गवर्नमेंट मैटर के ऊपर ध्यान देना चाहिए, आने वाली तो तुम ही हो, तुम ही इन सब चीजों को संभालोगी। तभी वहां पर उसे एक लेटर मिलता है जिसमें कि साउथ वेस्टर्न के कमांडर ने लिखा होता है कि कैसे जी चुआन ने अपनी बहादुरी से उन लोगों को हरा दिया। और यहाँ दूसरी तरफ जी चान ने भी लिखा था कि उसका ट्रांसफर वापस से सेंट्रल में हो जाए, लेकिन प्रेसिडेंट इतनी आसानी से ये काम करने वाले नहीं थे। अब अगले दिन उन लोगों को रिवॉर्ड दिया जाना था, जिस पर कि आनिंग भी जाने की जिद करने लगती है, जिस पर कि उसके अंकल एग्री हो जाते हैं। हम देखते हैं कि आनिंग को तो सिर्फ जी चुआन से मिलना था। दूसरी तरफ जब जी चुआन अपने रूम में आता है, उन फ्लावर्स को देखकर और अपने कमरे को देखकर वो काफी ज्यादा हैरान होता है और उसे लगता है कि जरूर ये सब कुछ आनिंग ने करा होगा। तभी वहाँ पर आनिंग भी पहुंच जाती है। इसके बाद वो पूरे दिन एंजॉय करने के लिए चले जाते हैं, जहाँ पर कि आनिंग के साथ उसकी ऑफिसर भी आई होती है। हम देखते हैं कि वो पूरे दिन भर कितने ज्यादा मजे करते हैं। एक बात तो आनिंग गिर भी गई थी, लेकिन वो सिर्फ प्रैंक कर रही थी। वो एक दूसरे के साथ बहुत ज्यादा हंसते हैं। हम देखते हैं कि यहाँ पर आनिंग के आने के बाद चीशान को इस बात का एहसास हो जाता है कि वो उसके साथ कितना ज्यादा खुश रहता है, लेकिन वो इस बात को जताता नहीं है। अब इसके बाद वो पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं, जहाँ पर कि बहुत ज्यादा बटरफ्लाइज भी थी और वो नज़ारा देखने लायक था। इसके बाद जब वो रात को कैंप में पहुंचते हैं तो वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा खाने पीने की चीज़ें थी, इवन की पार्टी करने के लिए भी। तभी ऑफिसर जॉन को बताती कि प्रेसिडेंट ने अब उसका ट्रांसफ़र कहीं और कर दिया है, जहाँ पर कि उसे अपने साथ आर्मी के जवानों को भर्ती करना होगा।
एक जी।
जिस बात पर जी चौहान के दोस्त काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं कि आखिर प्रेसिडेंट ऐसा क्यों कर रहे हैं। उन सबको भी बुरा लगता है, जी चौहान को भी था, बट वो इग्नोर कर देता है इन सारी बातों को।
लास्ट दिन जैसे कि उनके पास था तो यहाँ पर जी जॉन आनिंग के लिए एक काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस भी देता है। अब हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर कि अब आनिंग को अपने घर जाना था, दूसरी तरफ जी श्वान के भी जाने का टाइम हो चुका था। जाते जाते आनिंग जी श्वान को एक नाइफ गिफ्ट करती है उसकी प्रोटेक्शन के लिए। अब हम देखते हैं कि जी श्वान जब उस इलाके में पहुंचता है तो वो और उसके लोग उस इलाके की हालत को देखकर बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं, क्योंकि वहाँ के लोगों के पास खाने के लिए कुछ भी नहीं था। जब जी श्वान उनमें से एक बंदे को सिक्का देता है तो उसे लगता है कि शायद वो खाने की चीज़ है और वो उसे खाने लगता है। दूसरी तरफ जी श्वान कहता है कि लगता है यहाँ की हालत और भी ज़्यादा खराब है। इसके बाद एक आर्मी का इंचार्ज उन लोगों को लेने के लिए आता है। इसके बाद वो उन्हें एक ऑफिस भी दिखाता है और कहता है कि भले ही ऑफिस पुराना हो लेकिन यहाँ के जवानों के अंदर काफ़ी ज़्यादा फौलादी खून बहता है। जिस पर वो और उनके लोग जब अगले दिन देखने के लिए आते हैं तो आर्मी के अंदर आने के लिए सिर्फ और सिर्फ बूढ़ों ने ही अप्लाई करा हुआ था और वहाँ पर कोई भी नौजवान तो दिख ही नहीं रहा था।
रहा था।
जी श्वान के लोग कहते हैं कि क्या यहाँ पर हम इन बुढ़ों की अर्थियाँ उठाने के लिए आए हैं, क्योंकि वहाँ पे धीरे धीरे करके सबकी हालत बेकार होने की वजह से सबके सब बुढ़े एक एक करके टपकने लगते हैं।
उन
उनकी नजर तब एक जवान के ऊपर जाती है जो कि थोड़ा बहुत ठीक ठाक लग रहा था, पर जैसे ही वो खड़ा होता है तो वो देखते हैं कि उसके तो हाथ पैर है ही नहीं। अब इसके बाद सीन शिफ्ट होता है शाम को, जहाँ पे कि वो लोग होटल में बैठ के खा ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर चोर हफ्ता लेने के लिए आ जाते हैं। अब जिस पर जी जॉन और उसके दोस्त उन लोगों को काफ़ी अच्छा हफ्ता देते हैं, बहुत ज़्यादा पीट कर। असल में वो चोर आर्मी के लोगों से भी नहीं डरते थे क्योंकि उनकी आर्मी की हालत इतनी ज़्यादा ख़राब थी। वेल इस बार मार खाने के बाद तो उन्हें अच्छा खासा सबक मिल चुका था। अब वो सबके सब डिसाइड करते हैं कि कैसे वो यहाँ के नौजवानों को आर्मी में भर्ती करेंगे। इसलिए अब उनके पास एक चारा था, यानी कि बाई जैसा कि वो एक लड़की थी, वो उसे एक हॉट सी ड्रेस पहनाते हैं और उसकी तस्वीरें खींचने लगते हैं एज अ पोस्टर के लिए, जिस पर वो बाई जॉन को अच्छे अच्छे पोज देने के लिए कहते हैं, लेकिन बाई जॉन नहीं कर पा रही थी क्योंकि उसने ऐसे कपड़े तो अपनी जिंदगी में पहली बार पहने थे और वो फेमिनियन टाइप की तो थी भी नहीं।
वन।
इवन कि उससे अच्छे पोज तो वहाँ पर जी जॉन के दोस्त ही कर ले रहे थे। लेकिन तभी भी जैसे कैसे करके वो बाई की एक तस्वीर खींच ही लेते हैं जो कि वाकई में बहुत ज्यादा हॉट होती है। अब उस पोस्टर को पूरे इलाके में लगा दिया जाता है। अगले दिन वो देखते हैं कि इतने सारे नौजवान आर्मी के भर्ती होने के लिए आए होते हैं क्योंकि उन्हें भी बाईवान के साथ काम करना था।
था।
जिसे देखकर बाईवान का मुंह तो खुला का खुला ही रह जाता है। दूसरी तरफ वो आर्मी के लोग तो सिर्फ वहाँ पे बाईवान को देखने के लिए आए थे, इसलिए वहाँ पे चिल्लाने लगते हैं। ये देखकर बाईवान नीचे आती है और बाईवान की शक्ल को देखकर वो सारे के सारे लड़के बहुत ज्यादा हैरान होते हैं और वो कहते हैं कि ये तो वो पोस्टर वाली लड़की है ही नहीं, कहाँ ये अप्सरा और कहाँ वो, जिसको देखकर बाईवान को काफी ज्यादा गुस्सा आती है और वो एक एक करके उन सबको धुन देती है।
कहाँ
तो ये देख के डर के मारे सारे के सारे नौजवान वहां से भागने लगते हैं, लेकिन अब वो कुछ नहीं कर सकते थे क्योंकि उन्होंने फॉर्म भर चुका ही था, इसलिए अब उन्हें आर्मी में रख ही लिया जाता है। इसके बाद टाइम था उस आर्मी का नाम रखने का, तो उसे कोई सा भी आइडिया पसंद नहीं आता, इसलिए अब जी जवान अपना ही नाम रख लेता है।
लेकिन उसकी आर्मी की हरकतें तो बिल्कुल भी सही नहीं थी, जिसे देखकर खुद जी शान भी बहुत ज़्यादा परेशान था। अब इनको लेकर वो अपने सेंट्रल एरिया में पहुंच जाते हैं, जहाँ पे कि उन्हें दो कमांडर्स को अपनी फौज को दिखाना था। यहाँ पर एक था लियो मिंग हाई और दूसरा था डैनियल। जी चुआन की आर्मी को देखकर लियो मिंग हाई तो पहले ही रिजेक्ट कर देता है, क्योंकि उनकी हालत इतनी ज़्यादा खराब थी, उनको कोई भी मैनर्स नहीं पता था। लेकिन डैनियल तो जी शुआन के साइड था, जिस पर उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आती है, लेकिन उन्हें आर्मी में रख लिया जाता है ये कहते हुए कि वो धीरे धीरे सीख लेंगे। अब यहाँ पर जीशवान काफ़ी ज़्यादा थक चुका था, इसलिए अर्निंग उसे कहती है कि वाकई में तुम बहुत ज़्यादा थक चुके हो, है ना। जब वो दोनों आपस में बात कर ही रहे होते कि तभी एक ऑफिसर बताता है कि जीशान की वाइफ उससे मिलने के लिए आई है। ये बात सुनकर जीशान की हवा निकल जाती है। दूसरी तरफ आनिंग उसकी तरफ गुस्से वाली नजरों से देखने लगती है और कहती है कि मुझे नहीं पता था कि तुमने आर्मी के साथ साथ अपने लिए एक बीवी भी ढूंढ ली। दूसरी तरफ जीशान कहता है कि सच में उस जगह में एक भी लड़की नहीं थी, लेकिन आनिंग उसकी बातों पे यकीन नहीं करती। इसके बाद वो कहती है कि मैं भी देखती हूँ वो लड़की कौन है। जब वो लड़की अंदर आती है और वो देखते हैं कि वो कोई और नहीं बल्कि एक ऑफिसर है जिसका नाम मिस विंग था। उसने झूठ बोल के अंदर आई है कि कोई भी उसे अंदर आने नहीं दे रहा था। अब इसके बाद वो लेडी उसके साथ अकेले में मिलती है, जहां वो उसे बताती है कि प्लीज मेरी मदद करो ना, ईस्टर्न की हालात इतनी ज्यादा खराब थी और इन सब का रीजन तो लियो मो बाई था, लेकिन अब यहाँ पर वो सजा मेरे कमांडर को भी दे रहे हैं, यानी कि लियो बाई को, प्लीज उन्हें बचा लो, उनकी कोई भी गलती नहीं थी। जिस पर जीशान उससे वादा करता है कि मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। इसके बाद वो डैनियल से मिलने के लिए जाता है, क्योंकि वही एक हाई पोस्ट वाला बंदा था जो कि उसकी मदद कर सकता था। उसके घर जाने पर उसे डैनियल तो नहीं मिलता, लेकिन उसकी वाइफ जरूर मिलती है जो कि अब प्रेग्नेंट थी, यानी कि अब डैनियल फादर बनने वाला था और जीजवान चाचा। डैनियल की वाइफ ये भी बताती है कि अब डैनियल काफी ज्यादा काम में बिजी रहता है, इवन कि वो घर भी बड़ी मुश्किल से आता है। इसके बाद वो जीजवान को वेट करने के लिए कहती है। जब वो कमरे से की खिड़की से बाहर देखता है तो वो वहाँ पर डैनियल को देखता है जो कि ऐसे बंदे से मिल रहा था। जिसके बाद जीजवान को लगता है कि शायद वो कोई बड़ा काम करने वाला है। इसके बाद डैनियल कमरे के अंदर आता है। जीजवान उससे पूछता है कि वो आदमी कौन था, क्या तुम किसी को मरवाना चाहते हो? जिस पर डैनियल बात को पलट देता है। दूसरी तरफ जीजवान कहता है कि तो तुम्हें पता चल ही गया होगा कि मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ। मैं तुमसे यही कहना चाहता हूँ कि लियो बाई की कोई भी गलती नहीं है, उसके नाम का तो अरेस्ट वारंट भी निकल चुका है, प्लीज उसे बचा लो, मुझे पूरा यकीन है कि तुम ये काम कर सकते हो। जिस पर डैनियल अब बातों को इधर उधर घुमाने लगता है और अब वो उससे कहता है कि हम तीनों तो कितने ज्यादा दोस्त हुआ करते थे, इवन की दोस्त से भी बड़े भाई हुआ करते थे, अब क्या हुआ, हम तीनों के तीनों ही अलग अलग रास्ते में जा चुके हैं, तुम दोनों ने तो मुझे ठुकरा चुका है, तुम्हें यही लगता है ये मैं कठोर दिल वाला हूँ, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इतनी बड़ी पोस्ट में आने के बाद मेरी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा बढ़ चुकी है, मैं एक ऐसे खेल में शामिल हो चुका हूँ कि शायद मैं अब इससे पीछे मुड़ ही ना सकूँ। लेकिन अब वो जी चौहान से कहता है कि प्लीज़ मुझसे एक वादा करना, अगर कल कोई मुझे कुछ भी होता है तो प्लीज़ मेरे आने वाली फैमिली का ख्याल रखना, यानी कि मेरे वाइफ और मेरा होने वाला बेबी। जिस पर जी चौहान उससे वादा लेता है। यहाँ दूसरी तरफ उसके जाने के बाद डैनियल का सबऑर्डिनेट उसके पास आता है। यहाँ पर डैनियल अजीब अजीब सी बातें कर रहा था, इवन कि वो चाहता ही नहीं था कि वो लियो बॉय को बचाए।